पुलिस को देख दौड़ाई कार खड़े कैंटर में जा टकराई। एक युवक कारतूस सहित गिरफ्तार, दो मौके से फरार। कार में शराब और बीयर की खाली बोतलें और लाठियां बरामद। सूरतगढ़ में बीती रात पुलिस की गश्ती दल को देखकर तेज रफ्तार से दौड़ी कार रोड पर खड़े कैंटर से जा टकराई। हादसे में कार सवार युवकों को मामूली चोटें आई हैं। पुलिस ने मौके से एक युवक को कारतूस सहित दबोच लिया। उसके दो साथी मौके से भागने में सफल हो गए। आरोपी के खिलाफ आर्म्स एक्ट में मुकदमा दर्ज किया गया है। बीती रात नाइट ड्यूटी अधिकारी हवलदार रामकुमार ने बताया कि रात करीब दो बजे वे गश्त पर थे। इसी दौरान मॉडर्न स्कूल की तरफ से जाने वाली सड़क पर एक संकरी गली से इयोन कार आई। पुलिस ने अपनी गाड़ी रोक ली और सिपाही को कार के पास भेजा। इसी दौरान चालक ने पकड़े जाने के भय से कार को तेज रफ्तार से दौड़ा दिया। करीब एक किलोमीटर दूर बाबा रामदेव मंदिर के निकट कार सड़क किनारे खड़े कैंटर में जा टकराई। इस हादसे में कार बुरी तरह से क्षतिग्रस्त हो गई। जोरदार धमाका होने पर पुलिस वहां पहुंची तो दो युवक कार से निकलकर पैदल ही भाग गए। मौके से रोहित कुमार को गिरफ्तार कर लिया गया है। कार की तलाशी लेने पर उसमें दो कारतूस और लाठियां बरामद की गई। कार में शराब और बीयर की खाली बोतलें भी मिली। कार सवार युवकों ने शराब पी रखी थी। हवलदार रामकुमार ने बताया कि कार के कागजात चेक करने पर पता चला कि ये कार पकड़े गए युवक रोहित कुमार के भाई के नाम है। कार चोरी की नहीं थी, लेकिन कार में कारतूस और लाठियां मिलने से आशंका जताई जा रही है कि युवक आधी रात को कोई वारदात करने निकले होंगे। फिलहाल आरोपी युवक रोहित से पूछताछ की जा रही है। मौके से फरार दोनों युवकों की भी पहचान हो चुकी है, उनकी तलाश करवाई जा रही है।
अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महत्वपूर्ण खबरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।